हेलो दोस्तों, TECHNICAL BHANUJI में आपका स्वागत है। और आज के इस video में हम बात करेंगे कि fish bowl में मछलियाँ क्यों मर जाती हैं और कैसे हम अपनी fish bowl में मछलियों को बचा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप आप लोग ये पूरा video देखेंगे तो आपको मैं कुछ ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आपकी मछलियाँ नहीं मरेगी। दोस्तों, सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि fish bowl में हमें हमारी मछलियाँ मर क्यों जाती हैं। तो fish bowl में मछलियाँ मरने के बहुत सारे कारण हैं दोस्तों, एक ही कारण नहीं है। जब अगर आप बिगिनर हैं और पहली बार मछलियों को पाल रहे हैं तो होता यह है कि दोस्तों कि उस समय हम लोग नहीं चाहते कि हम लोग ज़्यादा बड़ा एक्वेरियम ख़रीदें और उसमें बहुत सारी मछली रख के पालें। हम लोग शुरुआत में सोचते हैं कि हम छोटे से चालू करें और अचानक से हमें कहीं से एक्वेरियम दिख जाता है, तो छोटा वाला जो बॉल जो होता है fish का वो हमें दिख जाता है और हम उस समय क्या करते हैं, fish bowl ख़रीद लेते हैं। हम ये सोचते हैं कि यार एक दो मछली रखेंगे और उसमें हमारा घर बड़ा अच्छा दिखेगा और इसी बहाने हमारा जो मतलब शौक़ है वो भी पूरा हो जाएगा। लेकिन होता है दोस्तों ये है कि जैसे हम घर में लेकर आते हैं तो दो से तीन दिन, तीन से चार दिन जैसी मछलियाँ अच्छी घूमती हैं बॉल में, लेकिन कुछ टाइम बाद वो धीरे धीरे उनका बिहेवियर चेंज हो जाता है और वो मर जाती हैं। तो दोस्तों ये सिचुएशन बहुत से लोगों के साथ होती है। अगर आप पहली बार बॉल ख़रीद के लाओगे fish bowl, तब आपके साथ ये सिचुएशन बहुत बार आएगी। इवन मेरे साथ भी बहुत बार आई। दोस्तों फर्स्ट टाइम जब मैंने fish bowl लिया था तो दुकानदार भी मुझे कुछ नहीं बताया उसके बारे में, बस उसने मुझे एक दो मछली दे दी और उस पर मैंने रखा था गोल्डन fish, और मैंने दो गोल्डन fish लाया था और एक molly fish थी। तो उनको मैंने रखा और कुछ टाइम बाद, एक आध हफ्ते बाद धीरे धीरे करके एक एक मछली सब मरती गई। मैं बहुत टेंशन में आ गया। फिर मैंने दूसरी मछली लाया, वो भी मर गई। बेटा fish भी रख के देखा, वो भी मर गई। तो दोस्तों मर मर रही है इसका मतलब ये नहीं कि हम उन्हें बचा नहीं सकते। कुछ कुछ छोटी छोटी ट्रिक्स अगर हम यूज़ करें तो हम उन्हें बचा सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि आप अगर fish bowl ख़रीद रहे हैं तो दोनों समझ जाइए, दोनों अलग अलग चीज़ है। fish bowl अलग है, एक्वेरियम अलग है। एक्वेरियम बड़ा होता है, एक्वेरियम हम कम से कम एक से दो फीट तक हम एक्वेरियम बनवा सकते हैं और उसमें मछली मछली रख सकते हैं। लेकिन वहीं अगर हम fish bowl की बात करें तो fish bowl छोटा सा होता है दोस्तों। आप देखेंगे छोटा सा गोल जैसा बॉल, एक मतलब बोलना चाहिए बहुत छोटा सा होता है, और उसमें अगर हम मछली रखेंगे तो उसमें स्पेस ज़्यादा नहीं होता है। तो fish bowl में स्पेस ना होने के कारण machli marne का सबसे बड़ा रीज़न होता है। इसलिए अगर आप उसमें कोई भी मछली उठा के रख लेंगे तो समझ आइए वो कंफर्म है कि मरना ही मरना है। तो दोस्तों fish bowl के लिए अलग से मछली आती है मार्केट में, आप उन्हें ही ख़रीदें। मैं आपको कुछ नाम बता देता हूँ जो आप fish bowl में रख सकते हैं और जो लॉन्ग टाइम तक मछली जी भी सकती है fish bowl में।
सबसे पहली दोस्तों molly fish जो आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी, आप उसे ही fish bowl में रखिए, वो ज़्यादा टाइम तक सर्वाइव कर लेती है। और अगर आप और भी कोई डेकोरेशन वाली मछली रखना चाहते हैं तो फिर पूरे बॉल में सिर्फ एक ही मछली रखिए, वो है पेटा fish. पेटा fish दोस्तों एक फ़ाइटर मछली होती है जो कि बाहर विदेशों में पाई जाती थी, जिसे फ़ाइटिंग करने के लिए यूज़ किया जाता था। लेकिन आजकल वो हम उसे बॉल में भी रख अपना रख के अपना मतलब डेकोरेशन टाइप का रख लेते हैं घर में, तो वो मछली भी बहुत अच्छी होती है। लेकिन उस मछली के साथ पंगा ये है कि दोस्तों अगर आपने उसको रखे तो आप उसके साथ दूसरी fish रखोगे तो आपको शायद दिक्कत आ सकती है, क्योंकि वो मछली अकेले ही अपना सर्वाइव करना चाहती है, आप उसी की जैसी दूसरी मछली नहीं रख सकते हो। हाँ, लेकिन molly fish की बात करें तो molly fish आप दो से तीन चार रख सकते हो आराम से, आप उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। दूसरी बात दोस्तों, अगर आप fish bowl ले रहे हैं तो एक चीज़ याद रखिए कि आप उसमें ज़्यादा फ़िशें ना रखें, ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच या छः उससे ज़्यादा फ़िशें ना रखें, कि जितनी ज़्यादा fish रखेंगे उतना ज़्यादा bowl आपका जल्दी गंदा होगा और उतना आपको साफ़ करना पड़ेगा। दूसरी बात दोस्तों ये, अगर आप fish, जैसे आप fish रख रहे हैं और आपने bowl भी ख़रीद के ले आया है, डेकोरेशन का सब सामान ले लिया है और सब कुछ अच्छा कर लिया है, तो दोस्तों जब उसको आप खाना डालते हैं ना मछली को, तो आप लोग खाना डालने के जैसे ही आपने खाना डाल दिया तो खाना डालने के बाद पंद्रह मिनट बाद या आधा घंटे तक आप उसे चेक कर लें एक बार आके कि कहीं खाना मछली ने खाया या नहीं खाया। अगर मछली खाना खा लेती है तो ठीक है, इवन अगर मछली खाना नहीं खाती तो आप उसे जाले से पूरा बाहर निकाल के फेंक दीजिएगा, क्योंकि वो वेस्टेज फूड होता है। अगर आप उसे वो भी खिलाएंगे तो वो शायद मरने के भी चांस हो सकते हैं। दूसरी बात दोस्तों, <clears throat> कुछ हद तक की फूड हमको मछली को देना पड़ता है। मछली कितनी है, मछली कितनी सारी है, उस हिसाब से हमको उसको भोजन देना पड़ता है। सुबह शाम दोनों टाइम देना पड़ता है। लेकिन अगर आप उसको ज़्यादा खाना दोगे, कहीं से भी आ करके उठा के दे दिए कभी भी, या आप ये सोचोगे कि नहीं यार मछली भूखी बैठी होगी हम उसको खाना दे देते हैं, तो कहीं से भी आए कहीं कुछ भी डाल दे रहे हैं, या कभी हम आटे की लोई डाल देते हैं, या कभी हम जो हम मार्केट से ख़रीद के लाते हैं ना फूड, वो भी हम बार बार डाल देते हैं, तो वो हो जाता है ओवर फूड। और मछली अगर उसे बार बार ज़्यादा खाती है तो उससे ओवर फूड से भी मछलियाँ मर जाती हैं। अगर आप गोल्डन fish पाले हैं तो गोल्डन fish में ज़्यादातर समस्या आती है। दूसरी बात दोस्तों, विंटर विंटर सीज़न में मछलियों में बहुत सारी समस्या देखी जाती है, जिसमें फंगस सिस्टम, फंगस जो है उनकी बॉडी में ज़्यादा लग जाता है। तो ये भी आपको ध्यान देना पड़ता है कि अगर आप पानी जो रख रहे हैं कि इस मछली को फंगस तो नहीं लग रहा है। फंगस के कारण भी मछलियाँ मर जाती हैं, क्योंकि जैसे जैसे अगर मछलियों में फंगस आना चालू होंगे तो आपको उसमें वाइट वाइट से स्पॉट दिखना चालू हो जाएंगे मछली में, तो जिसके कारण मछलियाँ मरती हैं। उसके लिए दोस्तों आप लोग मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं, मार्केट में ईजिली मिल जाती है, और अगर नहीं भी मिलती है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में सब चीज़ की लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से सारा सामान खरीद सकते हैं जो मछली बॉल के लिए अगर आप ख़रीदना चा, <clears throat> चाह रहे हैं। <clears throat> तो दोस्तों ये तो हो गई बात सब चीज़। अब मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आप जब fish bowl रख रहे हैं और आपको fish bowl ही रखना है तो आप सिर्फ उसमें दो ही तरह की मछली रखें। या तो अगर आपको मोली मछली रखना है तो मोली मछली ला के रखें, ठीक है, और नहीं तो सिर्फ एक मछली रखें पेटा fish, ठीक है, उसके अलावा तीसरी मछली ना रखें।
दूसरी बात दोस्तों, जब भी हमें अगर आप कोई नया एक्वेरियम ला रहे हैं, सॉरी नया fish bowl ला रहे हैं और घर पे ला करके अगर आपने उसे मछली रखना चालू कर भी दिए हैं तो और जब उसको हमको पानी चेंज करना होता है तो सबसे पहले हम बड़ी सबसे बड़ी गलती ये करते हैं दोस्तों, हम fish bowl को अच्छे से साफ़ करते हैं, अच्छा उसमें साबुन लगा के अच्छा उसको मतलब घिस घिस के साफ़ करते हैं। पहली बार आपने साफ़ किया तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब आप उसको रेगुलर यूज़ करने लगते हैं तब अगर आप उसको बार बार उसको साबुन से साफ़ करेंगे, एकदम चिकना कर देंगे, एकदम कि यार हमारी मछली एकदम साफ़ दिखना चाहिए, तो दोस्तों आपको एक चीज़ बताऊँ, मछलियाँ गंदे में ही रहना पसंद करती हैं, थोड़ा बहुत उनको गंदा होना ज़रूरी है, इसलिए fish bowl में थोड़ी बहुत गंदगी ज़रूरी है। जैसे कि उसके जो पत्थर हैं आप उनको ज़्यादा धोए ना, हल्का हल्का गंदा भी रहने दें चलेगा, मतलब पानी एकदम क्लीन भी रहेगा तो भी उसको दिक्कत हो सकती है। तो मेरा कहने का मतलब कि जब आप fish bowl साफ़ करें तो उसको पानी से धोएं, ना कि उसमें कोई साबुन लगाएं, ना ही इसमें कोई केमिकल यूज़ करें उसको साफ़ करने के लिए। उसको सिंपल पानी से हाथ से साफ़ करें और एक कपड़े से पोंछ लें अंदर से और फिर उसमें पानी चेंज करें। दोस्त दोस्तों एक बात और, विंटर सीज़न में मैं आपको कुछ चीज़ बता दूँ, विंटर सीज़न वैसे चल भी रहा है तो विंटर सीज़न में machli marne के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं और बहुत ज़्यादा सुनने में भी आता है कि हमारी मछली मर गई, और ख़ासकर fish bowl में तो भैया बहुत ज़्यादा सुनने में आता है कि हमारी मछली मर रही है एक दो दिन एक दो दिन के आड़े में। और जब आप ये चीज़ या ये कंप्लेन लेके आप अपने जहाँ से आपने fish खरीदी है वहाँ जाएंगे तो लोग यही बोलेंगे नहीं यार ये सीज़न चल रहा है शायद इसलिए मछली मर जा रही है, या आ, मौसम ऐसा ऐसा इसलिए मछली मर जा रही है। हाँ तो ये ज़रूरी बात है, ये सही है, मौसम में मछली मर जाती है कभी कभार, लेकिन अगर कई बार क्या हर बार अगर आपकी मछली एक दो दिन के आड़े मर जा रही है तो मतलब आपकी तरफ से कुछ गलती हो रही है कि आप उसको ढंग से नहीं रख पा रहे हैं इसलिए वो मर रही है, आप उसको उस चीज़ का इन्वायरमेंट नहीं दे पा रहे हैं कि इससे मर जा रही है। दोस्तों देखिए, <clears throat> हमारा घर है, हम जहाँ रहते हैं, और अगर अचानक से अगर हम अपने घर को चेंज करके कहीं दूसरी जगह जाएंगे तो हमको थोड़ा अजीब सा लगता है, फील होता है। वैसी मछली भी रहती है, मछली को भी हम कहीं से लाते हैं, फिर bowl में रखते हैं, फिर बार बार उसको कभी पानी चेंज करते हैं, कुछ करते हैं, तो उसको भी थोड़ा अजीब सा फील होता है, ठीक है। तो देखिए, तो दोस्तों मैंने आपको ये तो बता दिया कि fish bowl को आपको साफ़ कैसे करना है। अब बात आती है दोस्तों कि अगर fish bowl का पानी बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है तो उसका पानी कैसे चेंज किया जाता है। इसके लिए मैं एक वीडियो बना दूंगा जिसके नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। लेकिन इस वीडियो में भी मैं आपको ये बता दूँ देता हूँ कि अगर आप fish bowl में उसका पानी चेंज करना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा। दोस्तों देखिए, हमने fish bowl में मछली रख ली। मछली रखने के बाद दोस्तों हम क्या करते हैं, उसका जैसे ही पानी हमें गंदा दिखता है तो हम क्या करते हैं, उसको पूरा ले जाते हैं किचन में और उसका पूरा पानी फेंक करके उसको क्लीन करके साबुन से सब साफ़ सुफ करके एकदम बढ़िया चकाचक करके ला के रख देते हैं और फिर हम उसमें पानी डाल देते हैं दूसरा। लेकिन सबसे बड़ी गलती दोस्तों तब होती है जब हम पानी चेंज करते हैं। और आप अक्सर देखेंगे, जो भाई लोग मेरे वीडियो देख रहे होंगे वो जानते होंगे कि जब भी जो लोग मछली पाल रहे हैं या जो लोग पालना चालू किए हैं और वो लोग जैसे ही पानी चेंज करते हैं अचानक से तभी सबसे ज़्यादा मछलियाँ मरती हैं। ये कभी अगर आप केस करेंगे तो ये सबसे बड़ा रीज़न है। जैसे हमने पानी फेंका और दूसरा पानी ला के डाला तो हमारी मछली मरती है। तो सबसे बड़ा जो रीज़न आता है दोस्तों, पानी। आपके घर का जो पानी है ना वो मछली को सूट होना चाहिए।
कुएँ का पानी हो दोस्तों तो बहुत अच्छी बात है, कुएँ का पानी तो ऐसा है कि मछली रह जाती है, सर्वाइव कर लेती है। लेकिन बाकी जो जैसा हम जो पानी यूज़ करते हैं ना, जैसे हमारा जो नल का पानी है, <clears throat> नल के पानी में एक्वेरियम मिला होता है, सॉरी क्लोरोफिल मिला होता है, तो वो टंकी का पानी हमें नल से जो आता है और हम जब उसे उसमें डालते हैं, उसमें fish डालते हैं, तो कई बार उसमें machli marne का डर ज़्यादा रहता है। तो उसके लिए आप एक मेडिसिन आती है, आप मार्केट से ख़रीद सकते हैं, वो डाल के आप उसको उसमें पानी में डालें और फिर मछली रखें। दूसरी बात ये, अगर आप वो पानी नहीं भी रख रहे हैं या फिर आप बोर का पानी रख रहे हैं या कुएँ का जो भी पानी रख रहे हैं, पानी रखने का सबसे सही तरीका दोस्तों ये है कि आप जैसे आप आपने आज मछली ला के पाल ली, अपने घर में अपने bowl में रख लिए, तो आपको क्या करना है दोस्तों, जब भी आपको पानी चेंज करना है उसे तीन से चार दिन पहले आप समझ लें कि आज हाँ हमको चार दिन बाद हमको पानी चेंज करना है, तो उसी दिन आप पानी भर के एक बाल्टी में अलग से कहीं दूर पे रख लें स्टोर करके, और उसके ऊपर ढक्कन ढक के रख दें। चार दिन बाद जैसे ही आपको जब पानी चेंज करना हो तो उसका बाल्टी का ढक्कन हटाएं और जो पूरा bowl का जो पूरा पानी है उसको पूरा फेंक दें। फेंकने के बाद उसका पानी जो है, जो आपने चार दिन पहले पुराना पानी रखा था उसको डालें और फिर उसमें वो मछली डालें। तो दोस्तों ऐसा करने से आपकी मछली कभी नहीं मरेगी, क्योंकि जितना पुराना पानी होगा मछली को उतना रहने में सर्वाइव होगा। एक बात और ये भी दोस्तों कि जैसी हम हम ये क्यों कर रहे हैं, हम लोग इसलिए कर रहे हैं, देखिए क्या होता है कि अचानक से आपने fish bowl का पानी फेंक दिया और फिर अचानक से नल चालू करके fish bowl में नया पानी भर दिया, तो होता ये है कि जो fish होती है ना उसकी बॉडी में जो टेम्परेचर होता है ना वो पानी के हिसाब से एडजस्ट करती है, और अचानक से वो पानी हटा के हम दूसरा पानी का डाल देते हैं जिसका पीएचपी लेवल भी चेंज होता है और साथ ही साथ उसका टेम्परेचर भी चेंज होता है। उसी कारण से fish में अजीब सा संक्रमण होता है और fish मर जाती है। इसलिए दोस्तों पानी को अगर आपको चेंज करना तो सबसे अच्छा टेक्निक यही है, ट्रिक है कि आप पानी को चार से पाँच दिन तक पहले रख दीजिए निकाल के और उसे ढक्कन से ढक दीजिए। जिस दिन आपको पानी चेंज करना है पूरा पानी फेंक दीजिए और वो वाला पानी पूरा नया वाला डाल दीजिए। ऐसा करने से आपकी machli marne के बहुत कम चांस हो जाएंगे। दूसरी चीज़, कभी-कभी हमें ऐसा भी लगता है कि हमारा पानी थोड़ा बहुत गंदा और हमें फेंकना है, तब भी आप यही कंडीशन कीजिए, लेकिन उस समय आप ये कर सकते हैं कि उसका आधा पानी ऊपर से फेंक दीजिए और थोड़ा बहुत पानी उसी का रहने दीजिए और फिर ये पानी इसमें डाल दीजिए। ऐसा करने से भी आपकी मछलियाँ नहीं मरेगी, ठीक है। तीसरी चीज़ दोस्तों, अगर आप विंटर सीजन में मछलियाँ पाल रहे हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा केयर करना पड़ता है, क्योंकि हम मछली रख कहाँ रहे हैं। अगर आप घर के बाहर कहीं ऐसी जगह रख रहे हैं जहाँ से हवा आती है, ठंडी हवा, या फिर खिड़की खुली रहती है, क्योंकि हमें भी ठंड लगती है तो उन्हें भी ठंड लगती है, ठीक है। <clears throat> तो ऐसे टाइम में आपको चाहिए एक हीटर की ज़रूरत पड़ती है, हीटर की ज़रूरत पड़ेगी और हीटर आप डाल के उसे आप थोड़ा सा पानी को गर्म कर सकते हैं ताकि उसमें मछली अच्छे से सर्वाइव कर सके। दोस्तों अगर हीटर आपको चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं, वहाँ से आप खरीद सकते हैं, लिंक में आपको मिल जाएगी।
हीटर इसलिए दोस्तों क्योंकि हीटर से भी पानी हल्का सा कुनकुना हो जाता है, वो ऑटोमेटिक चलता है वो हीटर, और आप उसे डाल करके उसमें भी ठंड में उसका यूज़ कर सकते हैं। और हो सके तो ठंड में आप fish bowl को ऐसी जगह रखें जहाँ पे ज़्यादा हवा ना, उसको मतलब ज़्यादा ठंडी हवा ना मिले, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं उसको आपको देखना पड़ता है। और तो दोस्तों ये कुछ जो मैंने आपको ट्रिक्स बताया ना, इन ट्रिक को अगर आप यूज़ करेंगे तो आपकी मछलियाँ नहीं मरेंगी, बहुत कम चांस हो जाएगा आपको मछलियों को मरने का। आप एक बार ट्राई करके देखिए। और दोस्तों कोशिश करें, अगर आपने fish bowl लिया है तो उसमें वही मछली रखें, सबसे जितनी छोटी छोटी मछली होगी उतना ज़्यादा उसमें सर्वाइव कर लेगी। और मोली मछली ही लाएँ वो ज़्यादा ठीक रहती है, क्योंकि मोली मछली उसमें अच्छे से सर्वाइव कर लेती है। या फिर पेटा fish रखना है तो एक सिंगल बस, उसके अलावा आप कोई दूसरी मछली ना रखें ना रखें। गोल्डन fish दोस्तों कई लोग बोलते हैं यार गोल्डन fish रखना चाहिए, अच्छा है, लेकिन गोल्डन fish का भी मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, गोल्डन fish होता ही है कि गोल्डन fish सबसे ज़्यादा गंदा करती है, तो आपको उसको अगर fish fish bowl में रख रहे हैं ना तो आपको बहुत दिक्कत जाएगी। हर एक दो दिन के आड़े में fish bowl में गंदगी होगी और जो आपको साफ़ करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी, और उस गंदगी कारण गंदगी के कारण भी fish bowl में गोल्डन fish मर सकती है। तो इसलिए fish bowl में आप हो सके तो गोल्डन fish ना रखें, ठीक है। और अगर आपको fish bowl में इतना सब कुछ करने के बाद भी अगर आपकी fish bowl में मछलियाँ मर रही हैं तो कोशिश करें दोस्तों fish bowl को इग्नोर कर दें, हटा दें और एक्वेरियम खरीद के ले आएँ। एक्वेरियम में रखें, उसमें सब फिल्टर विल्टर लगा के रखें, तो शायद फिर आपकी मछलियाँ इस टाइप से नहीं मरेंगी। क्योंकि fish bowl में ज़्यादा चांसेस होते हैं machli marne के, क्योंकि छोटा सा bowl होता है बारह इंच का और हम उसमें छोटी सी जगह में हम रख देते हैं जिसमें मछली को हमको स्पेस नहीं मिलता है। और इसी कारण से दोस्तों बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिस कारण मछलियाँ मर जाती हैं, क्योंकि एक मछली को बहुत ज़्यादा स्पेस चाहिए होता है घूमने के लिए। अगर आप अच्छी से अच्छी मछलियाँ लाएंगे, कम से कम उनको दो फीट तो चाहिए ही चाहिए दोस्तों घूमने के लिए। और बारह इंच के बॉल में अगर आप मछली रख लोगे तो सीधी बात है मछली तो मरेगी। लेकिन हाँ, कुछ मछलियाँ हैं जो सर्वाइव कर जाती हैं, इसलिए हम बाकी फिशें नहीं रख, उसमें fish bowl में नहीं रखते हैं। और उसके लिए हम जो अलग सी मछलियाँ जो आती है मार्केट में, molly fish वगैरह, इन्हीं को हम उसमें यूज़ करते हैं। और तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे अपनी मछलियों को जान बचाना है और क्या-क्या करना है। पहला ये कि आपको उसके खाने पे ध्यान देना है, ओवर फूड नहीं देना है। अगर फूड आपने डाल दिया है, पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं, आधा घंटा हो चुका है, तो आप उसका खाना जो वेस्टेज है, जो अगर उसने नहीं खाई है तो उसको निकाल के अलग कर दें और शाम को फिर दोबारा उसमें वैसे ही करें, ठीक है। अगर मछली में फंगस लग रहा है, आपको वाइट वाइट डॉट दिख रहे हैं, तो आपको दवाई का यूज़ करना है, आपको मार्केट में मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी वो लिंक मिल जाएगी। तीसरा दोस्तों, जब भी उसको साफ़ करना है तो जब भी उसका पानी चेंज करना है तो चार से पाँच दिन पहले ही उसका आपको पानी भर के रखना पड़ेगा और पुराना पानी ही यूज़ करना है मछली के लिए, ठीक है। और पाँचवीं चीज़, पाँचवीं जो तो दोस्तों अगर आपको ऐसी और कुछ भी क्वेश्चन मन में आते हैं तो मुझसे पूछना चाहें तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। लेकिन फिर भी जाते जाते दोस्तों मैं आपको एक छोटी चीज़ और बता देता हूँ कि अगर आप fish bowl लेने चाह रहे हैं, पहली बार रख रहे हैं, बिगनर हैं, तो ठीक है यूज़ करें, लेकिन मेरे हिसाब से fish bowl सेव नहीं है मछलियों के लिए। fish bowl की जगह अगर आप एक्वेरियम ही लेने गए हैं तो वो फ़ायदे में पड़ेंगे, क्योंकि fish bowl अगर हम ख़रीदते हैं और इतना सब ताम झाम करते हैं तो वो कुल मिला के हमें उतना ही रेट पड़ जाता है।
इसलिए अगर आपको रखना है तो fish bowl की जगह आप एक्वेरियम की कोशिश कीजिए रखने की। और फिर भी अगर आप fish bowl रखना चाहते हैं तो कोशिश करके देख लीजिए कि मछली उसमें कैसे सर्वाइव कर रही है। ठीक है दोस्तों, अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो और कुछ क्वेश्चन आपके मन में है तो नीचे आप डिस्क्रिप्शन में मेरी लिंक दी गई है, वहाँ से आप बहुत सारे सामान मंगवा सकते हैं इसके एक्वेरियम के और fish bowl के। और अगर आपको कुछ क्वेश्चन करना है तो आप मुझे डिस्क्रि कमेंट में जाके आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं मछली के बारे में। और ठीक है दोस्तों, TECHNICAL BHANUJI में बस आजकल इतना ही, आज इतना ही, बाय। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा। Bye, thank you.